नमस्कार सभी किसान साथियों, युवा साथियों, भाइयों और बहनों। मैं राजू राम राठौड़, तहसील बिलाड़ा, जोधपुर, राजस्थान से। आज इस वीडियो के माध्यम से आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेके आए हैं आपके स्वास्थ्य से संबंधित। चर्चा करेंगे इसके बारे में, ये क्या है और ये आयुर्वेद उत्पाद हम जो बना रहे हैं ये आपको कैसे बनाना और ये क्या काम करेगा। आप मोबाइल की स्क्रीन पर एक प्लास्टिक का टब, एक कटोरी और एक कांच का बोतल और कुछ एक पेड़ की फली देख रहे हैं। इसका उपयोग किस प्रकार करना है और इससे क्या फ़ायदा है, पहले आपको बता देता हूँ। जो मोबाइल की स्क्रीन पर जो आप ये पेड़ देख रहे हैं, इसे बबूल का पेड़ और कीकर का पेड़ भी कहते हैं। और इसके ऊपर लगने वाली ये जो फलियां हैं, ये फलियों का आयुर्वेद में स्वास्थ्य से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण इसके अंदर ऐसे कुछ न्यूट्रिएंट है जो कि शरीर के अंदर उत्पन्न होने वाली व्याधियों को दूर करता है। यह एकदम नेचुरल है। इस पेड़ में किसी भी तरह का कोई केमिकल, कोई पेस्टिसाइड इस्तेमाल नहीं होता। ये भगवान के द्वारा प्रदत्त, कुदरत के द्वारा प्रदत्त एक आयुर्वेदिक औषधि है, जिसका उपयोग आपको, हमको और सभी को अपने लिए करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। जो ये आप पेड़ के ऊपर लगी पपड़ियाँ देख रहे हैं, जब ये बाहर आती है, इसकी पपड़ियों को निकालकर आप छाया में सुखा लें, जो कि आप ये देख रहे हैं, ये इससे पहले छाया में हमने सुखा ली है और ये सूख चुकी है। मित्रों, सूख जाने के बाद इसको आप छोटे टुकड़ों में भी रख सकते हैं। अगर इस तरह आप पाउडर करें तो पाउडर भी आप बना के इसका रख सकते हैं। ये जो आप पाउडर देख रहे हैं, ये एकदम दरदरा पाउडर है, न एकदम महीन है न ही बड़ा बड़ा। दरदरा पाउडर पीस के आप छोटे डिब्बे में भर के रख लें। ये कभी एक्सपायर नहीं होता, ये कभी ख़राब नहीं होता, न ही इसमें कोई घुन इल्ली पड़ते हैं, क्योंकि इसका नेचुरली स्वभाव है। साथियों, आज इस वीडियो के बारे में आप जो देखेंगे, इसमें स्वास्थ्य से संबंधित एक ऐसी जानकारी छुपी है जिसको लेकर आप सभी काफ़ी परेशान रहते हैं। अगर आपको आपके परिवार में, आपके पड़ोस में किसी को भी सूखी खांसी है, सूखी खांसी अगर है, कफ बाहर नहीं आ रहा है, और श्वास लेने में बड़ी दिक्कत होती हो, श्वास लेने के बाद जो पेट की आंतड़ियाँ हैं वो भर जाती है, ऐसी स्थिति से भी कई लोग गुजरते हैं। तो अगर आप मेडिकल का ट्रीटमेंट लेके थक चुके हैं और कोई उपाय करके आप थक चुके हैं, तो ये अगर आप जो आज मैं आपको तरीका बता रहा हूँ अगर इसका उपयोग करते हैं तो 100% गारंटी के साथ आप जैसे ही इसका सेवन करेंगे अगले पाँच मिनट में इसका असर ये चालू कर लेगा। और जो आपको खांसी हो रही है, खांस खांस के आपकी आंतड़ियाँ दुख पा रही है या आंतें भर जाती है, तो उसका ये एक सटीक उपाय है। जैसे कि मैंने बता दिया है, इस तरह इन पपड़ियों को छाया में सुखा लें, पेड़ से उतार लें। इसको आप टुकड़ों में भी रख सकते हैं, ऐसा पाउडर भी कर सकते हैं। अब अगर आपको जिस समय उपयोग करना है तो किसान साथियों, इसके साथ अपने को एक चीज और मिलानी है। पहली पहली तो ये चीज मिलानी है। अब ये कितना लेना है अब मैं आपको बता देता हूं। अगर किसी को चाहिए एक आदमी को, तो इतना सा पाउडर लें। ये देखिए मैंने इतना सा पाउडर लिया है, हल्का आधा चम्मच, आधा सा भी आधा चम्मच, क्योंकि ये बहुत कड़वा और कशीला है। इतना सा पाउडर लिया। अब अगली चीज अपने को लेनी है सेकी हुई अदरक। ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं ये सेकी हुई है अदरक। सेकने का मतलब इसको चूल्हे के अंदर अंगारों पे थोड़ा सा इसको गर्म कर लें। गर्म करने के बाद जब ये काला हो जाए इसको निकाल लें, खलबत्ते में इसको कूट लें, बढ़िया कूट लें और चाय की छलनी से इसको दबा के इसकी दो बूंद तीन बूंद रस इसमें डाल लें। पहला उत्पाद। दूसरा उत्पाद अदरक आप देख रहे हैं, इतनी सी अदरक लें। इस अदरक को खलबत्ते में कूट कर जो चाय छानने की छलनी होती है उसमें इसको अंगूठे से ऐसे दबा दें। दबाने से इसका जो रस है दो चार बूंद इसमें डाल दें। ये इसका भी अर्क जो निकलेगा कड़वा और कसीला निकलेगा। अब दो चीज आपके पास कड़वी हो गई। अब इसको मिक्स करने के लिए ये शहद है, आप कोई भी पात्र में रख सकते हैं शहद, पर कांच की बोतल में अगर रखते हैं, ये बिल्कुल नेचुरल शहद है, इसमें किसी भी तरह का कोई मिक्स नहीं है। अब इसमें ये जो चम्मच है, इस, इस चम्मच के बराबर शहद इसमें मिलाना है। बस इतना सा प्रयोग करना है। अदरक के जूस को इसमें मिलाना है और एक चम्मच शहद इस पाउडर में मिलाकर इसकी लोई बनानी है। अच्छी तरह से लोई बनाकर जब ये लोई बन जाए, जिसे भी खांसी है सूखी खांसी हो या कप खांसी हो या बलगम बाहर नहीं निकल रहा हो तो उसे आप सुबह, दोपहर, शाम, दिन में एक ही दिन तीन बार चटा दें। दो दिन, तीन दिन लें, चौथे दिन से आपको इसका इंस्टेंट परिणाम देखने को मिलेगा और आपको कभी भी मेडिकल की दवा या हॉस्पिटल की दवाओं के भरोसे नहीं रहना पड़ेगा। इसका प्रयोग हमने बहुतों पर किया, जिसका परिणाम बहुत एकदम बढ़िया आया, अच्छा लगा तो हमने आपको भी बताया। ये आपको वीडियो कैसा लगा, आप इसका प्रयोग करके देखें। अगर आपके आसपास बबूल का पेड़ है तो इसकी फलियों को पकने से पहले आप उतार लें। ध्यान ये रखना, इसको छाया में सुखाएं। छाया में सुखाएं, पूरी सूख जाने के बाद छोटे टुकड़े कर लें। छोटे टुकड़े भी आप रख सकते हैं। अक्सर इसका प्रयोग बुजुर्ग लोग जो इसके जानकार हैं, घुटनों में दर्द होता है तो इसका उपयोग करते हैं। कहीं ज़्यादा बोलने का काम पड़ जाता है, गला बैठ जाता है तो इसकी पपड़ी को इतना सा तोड़ के, इतना सा तोड़ के वो मुंह में डाल देते हैं। ये न तो जल्दी कटता है न जल्दी घुलता है। जैसे कि चॉकलेट मुंह में डालने से घुल जाती है, वैसे ये है नहीं। जैसे जैसे ये मुंह में रहता है, इसका रस जो कसीला रस है वो धीरे धीरे गले के अंदर से होके अंदर पेट में जाता है, तो गला भी इसका, जिसका गला बैठ गया हो वो ठीक हो जाता है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा और अगर आप भी खांसी रोग से ग्रसित हैं तो इसे आजमाएं, ज़रूर आपको लाभ मिलेगा। धन्यवाद।